नमस्कार, आपका स्वागत है, हिंदू धर्म में तुलसी के पौधे को सबसे पवित्र पौधा माना गया है, पुरालों में इसे केवल पौधा ही नहीं कहा गया, बल्कि ये साक्षात मा लक्षमी का ही रूप माना गया है, दरसल, तुलसी का पौधा मा लक्षमी का ही रूप जिसे प्राचीन काल में व्रिधा के नाम से जाना जाता था इसलिए ये पउधा आत्यांत पूजणिय माना जाता है। तोसी की नित्य पूजा करने से मालक्ष्मी प्रसन होती है। घर में तोसी का पौधा लगाना भी बहुत शुब होता है और इससे घर का वातावरन पवित्र हो जाता है। हिंदू धर्म के अनुसार तोसी के पौधे को रोजाना जल अरपन करने से डैविय कृपा बनी रहती है और वैकुंद की प्राप्ती होती है। मान्यता के मुताबक तोसी माता को इंसान का उधार करने के यही धर्टी पर भीजा गया है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार तुलसी भगवान विष्णू को अत्यंत प्रिय है और तुलसी में लक्ष्मी का वास होता है। जिनके घरों में तुलसी का पौधा होता है उनके उपब भगवान विष्णू की कृपा ग्रिष्टी भी बनी रहती है। तुलसी से घरों में अशुब दोनु संकेत देता है शुब संकेत से व्यक्ति के जीवन में सकारात्म कूर्जा आती है वहीं अशुब संकेत से व्यक्ति को जीवन में कई परिशानियों का सामना करना पड़ता है आज हम इस वीडियो में हम तुलसी के पौधे से मिलने वाले शुब और अशुब दोनों संकेतों के बारे में बताएंगे साथ ही इसके परिणाम भी बताएंगे, तो चलिए जानते हैं। तुलसी के पौधे के क्या-क्या शुप संकेत होते हैं। आपने अक्सर देखा होगा कि तुलसी के पौधे के आसपास कभी कभार छोटी छोटे पौधे भी होने लगते हैं। ये शुप संकेत माना जाता है। इसका यह मतलब होता है कि जीवन में जल्द ही खुशिया आने वाली है। मा लक्ष्मी आपसे प्रसन है और आपकी आर्थिक स्थिती जल्द ही मजबूत होने वाली है। अगर घर में लगाया हुआ तुलसी का पौधा सूपते सूपते फिर से हरा भरा होने लगता है, तो ये शुप संकेत होता है। इसका ये मतलब होता है कि जीवन में सकारात्म कूर्जा का प्रवेश होने वाला है। भगवान विश्नु प्रसन है, मा लक्ष्मी और भगवान विश्नु दोनों का आशीरवाद आप पर बना है। अगर तुलसी के आसपास छोटी छोटी दूरवा घास उबने लगे तो ये भी शुप संकेत माना जाता है। जिसका इशारा होता है कि घर की आर्थिक स्थिती में सुधार होने वाला है। जियोति शास्त के अनुसार तुलसी पौधे का ये संकेत आपको अचानक धन की प्राप्ती करा सकता है। जब तुलसी के पौधे पर सुन्दर सुन्दर चिरिया, मन मोहक कोयल आकर बैठ जाए जिससे तुलसी खिली-खिली नजर आए तो इसे बेहद ही शुप शकुन माना गया है। इस संकेत से ये पता चलता है कि जल्द ही आपको धन लाब होने वाला है। और आपकी मनोकामना जल्द ही पूर्य हो सकती है। तुलसी के पौधे पर चिरिया का आकर बैठना धन लाब का संकेत माना गया है। तुसी पर मंजरी का उगना भी शुप संकेत देता है। यह आपके जीवन में धन की कमी को दूर करता है। माता लक्ष्मी और भगवान विश्नु की पूजा करते समय उन पर मंजरी चरानी चाहिए। ऐसा करने से आपको उनका आशीरवाद प्राप्त होगा। आए अब जान तुसी के पौधे के क्या-क्या आशुप संकेत होते हैं। घर में कभी भी तुसी के पौधे को मुर्जाने नहीं देना चाहिए। अगर लाख कोशशे के बाद भी पौधा मुर्जा गया है तो समझे की परिवार में दिक्कत आ सकती है। साथ ही इस बात का संकेत भी देता है कि घर में बुरी और नकारात्मक शक्तियों का वास है या घर में पित्री दोश हो सकता है। इस कारण से घर वालों के बीच आपस में लड़ाई जगड़ा बढ़ सकते हैं। इस समस्या का समाधान यही है कि जल्द से जल्द उस पौधे को हटा कर वहां हरा भरा दूसरा पौधा लगा दें। तुलसी का पौधा हरा भरा है लेकिन उसके पत्ते बहुत जढ़ रहे हैं तो ये भी अशुब संकेत होता है। तुलसी के पत्तों का जढ़ने का यह मतलब होता है कि धन संबंधी समस्याए पैदा हो सकती है। इसके अलावा परिवार में किसी की तब बिगर सकती है। आपने कई बार देखना होगा तुलसी के पौधे के पास चीटिया जमा हो जाती है। आप कितनी भी देखभाल क्यों न करें। चीटिया, मकोडे जैसे छोटे-छोटे जीव वहाँ अपना घर बना ही लेते हैं। लेकिन बता दे कि शकुन शास्त के अनु चड़ाना चाहिए। नहीं पत्तियों को तोड़ना चाहिए। मानिता है कि रविवार के दिन तुलसी माता भी भगवान विश्णु जी के ये निर्जला वरत करती है और उनमें यदि जल चड़ाया जाता है तो उनका वरत खंडित हो जाता है और भगवान विश्णु की क कादशी तिथी पर तुलसी के पौधे पर जल चड़ाना वर्जिक माना गया है। मान्यता के मुताबिक माता तुलसी का विवाह भगवान विष्णू की स्वरूप शालिग्राम की साथ हुआ है। इसी वजह से देव उठानी एकादशी के दिन माता तुलसी और भगवान शालिग्राम के विवाह का आयोजन काफी धूमधाम के साथ करवाया जाता है। माता तुलसी प्रत्येक एकादशी तिथी के दिन भगवान विष्णू के लिए निर्जल वरत करती है। ऐसी वीडियो देखने के ये वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद